हे व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा लेकर आई हूँ, जिसकी मदद से आप जो है अपनी कम उम्र में हुई सफ़ेद दाढ़ी को फिर से काला बना पाएंगे, वो भी दोस्तों नेचुरली। अगर दोस्तों आपकी जो दाढ़ी है वो कम उम्र में ही सफ़ेद होने लगी है, लेकिन आप उसको डाई नहीं करना चाहते क्योंकि डाई करने से बाल और भी ज़्यादा ख़राब होने लग जाते हैं, तो दोस्तों आज का ये नुस्खा आपके लिए हंड्रेड परसेंट कारगर रहेगा आपकी दाढ़ी को नेचुरली काला बनाने के लिए। आजकल दोस्तों ज़्यादातर लड़के दाढ़ी रखने का शौक रखते हैं, लेकिन कई लोगों को ऐसी प्रॉब्लम आने लग जाती है कि उनकी जो दाढ़ी है वो कम उम्र में ही सफ़ेद होने लग जाती है, जिससे वो परेशान रहते हैं और तरह तरह की चीज़ों का इस्तेमाल करने लग जाते हैं, जिससे वो जो है यंग दिखे और उनकी दाढ़ी भी काली दिखे। मार्केट में दोस्तों कई सारे सीरम, क्रीम या डाई होते हैं जिनका इस्तेमाल करने से आप जो है अपनी सफ़ेद हुई दाढ़ी को फिर से काला बना सकते हैं, लेकिन वो जो है आप दाढ़ी के बालों को और भी ज़्यादा सफ़ेद कर देती है और भी ज़्यादा डैमेज कर देती है और फिर आपको उस प्रोडक्ट को यूज़ करने के लिए बार बार मजबूर कर देती है। पर दोस्तों आज के इस नुस्खे का इस्तेमाल करने से आप देखेंगे कि आपकी जो आपकी जो सफ़ेद दाढ़ी है वो कैसे नेचुरली काली बनती जाएगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखें क्योंकि ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट की प्लीज़ हमारे चैनल Beauty Indu को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बाजू में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी हम ऐसी कोई न्यू वीडियो लेकर आए उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। इस नुस्खे में हम ऐसे इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करेंगे जो हंड्रेड परसेंट कारगर रहते हैं आपकी सफ़ेद दाढ़ी को फिर से काला बनाने के लिए। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एक गिलास लेना है। तो इस नुस्खे में सबसे पहले जो चीज़ हमें इस्तेमाल करनी है वो है दोस्तों चाय पत्ती। इस तरीके से यहाँ पर हम चाय पत्ती का इस्तेमाल करेंगे। चाय पत्ती के बारे में दोस्तों आपने सुना ही होगा कि ये जो है बालों को चमक देने के लिए हंड्रेड परसेंट कारगर रहती है। ये जो है आपकी मिलालिन कोशिकाओं को दोबारा से बनने में हेल्प करती है, क्योंकि मिलालिन कोशिकाओं के ना बनने की वजह से ही आपके जो कम उम्र में है सफ़ेद बाल होने लग जाते हैं। तो उसकी रंगत को बढ़ाने के लिए और आपके बालों को फिर से काला बनाने के लिए चाय पत्ती हंड्रेड परसेंट कारगर रहती है। तो इस गिलास में हम दो चम्मच करीब चाय पत्ती को ले लेंगे इस तरीके से। अब हम बढ़ते हैं आगे। अब जो हमारा दूसरा इंग्रेडिएंट है वो है दोस्तों शिकाकाई पाउडर। आपकी सफ़ेद दाढ़ी को जादुई तरीके से काला बनाने के लिए शिकाकाई पाउडर बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती है। इसके अंदर दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन सी का भंडार होता है, जो आपकी सफ़ेद हुई दाढ़ी को फिर से काला बनाता है और उसे लंबे समय तक काला ही रखता है। और साथ ही साथ दोस्तों आपके जो नए बाल है उन्हें काला आने के लिए भी ये हंड्रेड परसेंट कारगर रहता है, क्योंकि आपकी जड़ों तक पहुंचकर काम करता है। तो इसलिए हम यहाँ पर शिकाकाई पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। इसको आपको कितनी मात्रा में लेना है आप देखें, यहाँ आपको इसे लेना है एक चम्मच। और अब आपको आगे क्या करना है आप ध्यान से देखिए। अब आपको इसमें जो है पानी ऐड करना है।
पूरा एक गिलास भरकर आपको इसमें पानी को डाल देना है और इसे अच्छे से मिला लीजिए। अच्छे से मिला लेने के बाद आपको इस मिश्रण को पतीले में डाल देना है और गैस पर 20 मिनट तक अच्छे से पकने देना है। 20 मिनट तक पकने देने के बाद आप जो है इसे किसी भी चीज़ में शिफ्ट कर सकते हैं। जैसे मैं इस इस जार में इसे शिफ्ट कर दूंगी दूंगी आप भी ऐसे किसी चीज़ में इसे स्टोर करके रख सकते हैं, पर जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद ही आपको इस जार में से डालना है। और अब मैंने इसको जार में अच्छे से शिफ्ट कर दिया है। जैसे जितनी देर तक आप इसे छोड़ेंगे उतना ज़्यादा इसका जो कलर है वो ब्लैक होने लगेगा। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसमें नारियल का तेल या फिर बादाम का तेल ऐड करना है। तो यहाँ पर मैं बादाम का तेल का ऐड करूँगी। मैंने बजाज का बादाम का तेल लिया, आप और किसी अच्छे ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। और आपको पाँच से छः चम्मच करीब तेल इसमें डाल लेना है इस तरीके से। और फिर इसे आप अच्छे से मिला लीजिए। अब जानते हैं कि आपको इसका इस्तेमाल किस तरीके से करना है। आपको इसे अच्छे से अपनी दाढ़ी पर मसाज करते हुए इस तेल का इस्तेमाल करना है, अच्छे से लगा लेना है और फिर आपको इसे आधे घंटे तक इसी तरीके से छोड़ देना है। और उसके बाद आप जो है हल्के हाथों से ठंडे पानी से इसे धो लीजिए। ऐसा आपको रेगुलर करना है। रेगुलर करने से ही आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपकी जो कम उम्र में भी सफ़ेद दाढ़ी है वो फिर से काली हो जाएगी, वो भी नेचुरली। इस तरीके से आपको इस नुस्खे का इस्तेमाल करना है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी ही किसी खास वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।